अगर आप SBI Bank के account holder है, SBI Yono app को use करते हैं, तो जब भी आप SBI Yono app को open करते हैं, तो आपके सामने कुछ इस type का interface सो होता है, और इसके just down में आपको एक message सो होता है तो guys, insurance का ये वाला SMS अभी के time में सभी SBI Yono app को use करते हैं, तो आप SBI Yono app को use करते हैं, तो आपको instant life cover है, वो मिल जाएगा, बीना किसी medical test के और बीना किसी documentation के, क्योंकि आपके document आपके account में valid हैं, और init document में से ये insurance premium है, वो आपकी detail है, वो ले लेता है अपनी life को secure करने के लिए, अगर आप इस insurance को purchase करना चाते हैं, तो आपको buy now पर click करना है, उसके बाद आपके सामने इस type का interface आएगा, यहाँ पर आपको 2 lakh रुपे का insta life secure amount बिलेगा, 295 रुपीज में आपको कोई भी insurance company, 2 lakh रुपे का life cover, life secure insurance कोई नहीं देगी, तो आप इस insurance को purchase कर सकते हैं, SBI के इस वाले insurance को purchase करने के लिए आपको personal detail पर click करना है, आपकी यहाँ पर date of birth सो हो जाएगी, उसके बाद आपकी email ID सो हो जाएगी, और यहाँ पर आपको nomini का नाम enter करना है, तो nomini यहाँ पर जरूरी रहता है आपको, उसके बाद nomini की date of birth आपको select करनी है, date of birth एंटर करने के बाद आपको next वाले button पर click करना है, जैसे ही आप next पर click करेंगे, आपके सामने medical information enter करने का interface सो हो जाएगा, तो यहाँ पर आपको height लिखनी है, medical information में लगबग सभी जगा आपको नोही करना है, अगर आपको covid-19 या फिर आपने last 2 महीने में travel किया है, तो आपको यहाँ पर 10 cigarette a day, यानि कि एक दिन में आपको 10 cigarette से ज़्यादा पीते हैं, तो आपको यहाँ पर yes पर click करना है, अन्यता सभी जो भी आपके सवाल है इस पर आपको नोही select करना है, उसके बाद आपको submit पर click करना है, जैसे ही आप submit पर click करेंगे, आपके सामने payment detail आ जाएगी, यहाँ पर basic premium Dicer रुपे हैं और GST 45 रुपीज लगे हुई हैं, जो हमारा total premium बन रहा है, वो 295 रुपीज बन रहा है, इसको मैं अपने SBA account से pay करना है, तो अपना saving account select कर लीजिए, जिस account से आपको pay करना है, अगर आपके पास current account है, तो आप current account से भी pay कर सकते हैं, उसके बाद यहाँ प insurance को auto renewal कराना चाते हैं, तो आपको blue tick पर click करना है, अन्यता आपको यहाँ पर uncheck कर लेना है, तो मैं यहाँ पर auto renewal नहीं रखूंगा, उसके बाद pay now पर click कर लूँगा, जैसे ही मैं pay now पर click करता हूँ, तो मेरे registered mobile number पर एक OTP send किया हुआ है, OTP submit करने के बाद आपके सामने successful का SMS आ जाएगा, और जो भी insurance certificate है, वो आपके registered email ID पर send कर लिया जाएगा, अगर आप अपने insurance को download करना चाते हैं, तो यहाँ पर download का button है, इस पर click करके download भी कर सकते हैं, insurance certificate कुछ password से protect होता है, तो इसका password आपको अपने date of birth और mobile number को mix करके बनाना है, example आपके सामने है, अगर आपक 0MAR टाइप करना है, उसके बाद आपके mobile number के last four digits आपको enter करना है, आपकी PDF file जो insurance का certificate है, वो ओपन हो जाएगा, तो गाइस अगर आप यहाँ नो इंस्टा लाइप कवर पर्चेश करना चाते हैं, तो मैंने आपको full detail बता दी है, अगर आपको इसमें किसी भी type का कोई भी confusion ह तो वीडियो के down में comment कर सकते हैं, बाकी आप हमारे channel को subscribe करके रखिए ताकि आपको सभी वीडियो की notification सबसे पहले मिल पाए